कोरोना वाइरिस महामारी की चलते लगातार मरीजों की संख्या बढ़ती चली जा रही है जैन जिला कलेक्टर आशी, शिसें और पुलिस कप्तान सवीता सुहाने की निर्देशन पर चलाए गया भ्यान के तहत जिला प्रशाशन, पुलिस प्रशाशन की टीम सड़क पर आ गई है लगातार समाज के दुश्मनों के उपर कारिवाही की जा रही है आज सुबह से अस्जिम जगदीश महरा और कोतवाली CSP पल्लवी शुकला अपनी टीम के साथ उज्जैन को इलाफाटक चुराहे पर खड़े होकर समाज के दुश्मनों के उपर लगातार कारिवाही कर उन्हें आज स्थाई जेल भी भीचा गया है ये दिवाहन पर तीन सवारी है जिसमें सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं हो रहा है तो उनके उपर चालानी कारिवाही की जा रही है वहीं जिन लोगों ने मास्क नहीं लगा रखा है उनको भी गिरफतार कर आज स्थाई जेल भीच कर उचित कारिवाही भी जिला प्रशाशन पुलिस प्रशाशन की टीम कर रही है हमारे वरिष्ट अधिकारियों के निर्देशन में ये पुलिस प्रशाशन की सयुक्त टीम द्वारा कारिवाही की जा रही है इसके अंदर जो लोग शोशल डिस्सिंसिंग फॉलो नहीं कर रहे हैं जो मास्क नहीं लगा रहे हैं उन पर चालानी कारवाई की जा रही है और उन्हें गिरफतार कर ओपन जेन मादम नगर भीजा जा रहा है तीन सवारी पर भी चालानी कारवाई की जा रही है यह जो कुरोना का जो अभी समय चल रहा है इसमें अभी देखने में यह आ रहा है कि कई जंता में अधिकतर लोग जो है मास्क का पहना कम किया है उन्होंने और सोशल डिस्टंसिंग का पालन करना भी कम किया हुआ है ऐसी स्थिति में कलेक्टर सर और स्पी सर द्वारा जो है निर्देश लिये गए हैं कि इनलों को मास्क पहनना आती आवशक है और जो सोशल डिस्टंसिंग उसका पालन करना बहुत आवशक है इसके लिए एक सांकेतिक रूप से माधव कॉलेज में अस्थाई जेल का निर्मा जेल में और इसका उदेश केवल यह है कि समाज में मास्क की महत्ता और सोशल डिस्टंसिंग का पालन हो इसके बारे में इन लोगों को जागरूपता फैले यही एक मात्र कारण इसका